नमस्कार आप सभी प्रिय दर्शकों को जय श्री सीता राम जी दोस्तों पूरे संसार को प्रकाशित करने वाले भगवान सूर्य अपने सेनापती मंगल के साथ आपकी राश्य को प्रकाशित करने जा रहे हैं वे जानना चाहते हैं कि उनके प्रकाश से आपके जीवन में कौन से क्षेत्र प्रभावित होंगे वे एक-एक करके समझ रहे हैं कि उनका प्रकाश आपके जीवन के किन पहलूँ को प्रभावित करेगा इसे अपने व्रिष्चिक लगन राश्य के अनुसार देखिए आपको इसमें 100% सटीकता मिलेगी ध्यान दें 16 नवंबर 2023 से 16 दिसंबर 2023 तक सूर्य देवता जो आपके जीवन में आपके कर्म के निर्देशक बनते हैं आपकी लगन राश्य पर स्थित होंगे दूसरी ओर आपके लगन राश्य के स्वामी मंगल देवता का प्रभाव भी 16 नवंबर से 27 दिसंबर तक आपकी लगन राश्य पर रहेगा इसका अर्थ है कि इस अवध ही में आपका नाम और कार्य सरवाधिक चर्चा में रहेंगे आप देखेंगे कि आप पर सभी की नजरें रहेंगी इस पूरे समय में केवल एक ही बात प्रमुक रहेगी आपकी उन्नती और सफलता विश्चिक राश्य पर सूर्य और मंगल के गोचर का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह जानना दिल्चस्प होगा सबसे पहले सूर्य देव आपके कर्मक शेत्र के स्वामी बनते हैं इसलिए अगर आपके कैरियर से जुड़ी कोई परिशानी है तो इस दौरान आप में विश्वास आ जाएगा कि आप अपने काम से जुड़ी मुश्किलों को दूर कर सकते हैं इस समय आपके कैरियर के लिए एक बहुत ही अच्छा अवसर आपके सामने आ सकता है एक नया विकल्प आपको मिल सकता है जो आपके कैरियर को नई उचाईयों तक ले जा सकता है यदि इसकी स्थिती दस्वें भाव में हो मतलब केंद्र में हो तो यह आपके लिए बहुत ही अनुकूल होगा चूंकि आपकी राशी के स्वामी मंगल है जो सूर्य के बहुत अच्छे मित्र है इसलिए भी यह आपके लिए अनुकूल स्थिती है वृष्चिक एक जल तत्व की राशी है लेकिन यहां दो अगनी ग्रहों की उपस्थिती इसे बिलकुल खराब नहीं बनाती क्योंकि दोनों राशियों के मित्र हैं और मंगल तो स्वयम इस राशी का स्वामी है इस हिसाब से दोनों जलादिवास करेंगे अर्थात वहां पर उपस्थित होकर शान्ती और आनंद की अनुभूती आपके जीवन में लाएंगे कैरियर से जुड़े हुए किसी भी शान्तिदायक अनुभव से आप लाभानवित हो सकते हैं आप परिवर्तन चाहते हैं परिवर्तन होगा प्रमोशन चाहते हैं प्रमोशन की स्थिती यहां बन सकती है या फिर आप नौकरी में प्रयासरत हैं यदि सही और सटीक समय अभी मिल नहीं पा रहा है तो समझिए कि इससे बेहतर गोचर परिवर्तन आपके लिए संभव नहीं है 27 दिसंबर तक जो 2023 के अंतिम दिन तक चलेगा आप इसे स्वीकार कर सकते हैं या फिर यह आपको सकारात्मक्ता की ओर अग्रसर करेगा दूसरी ओर जब सूर्य देव जिस भाव और स्थान पर होते हैं जहां से वे सारे जगत को प्रकाशित करते हैं आपके भीतर आकर वे आपके आत्म विश्वास में व्रिद्ध करेंगे आप महसूस करेंगे कि आप अपनी हर समस्या का सामना करने में सक्षम है आप स्वयंग को एक संघर शील व्यक्ति मान कर प्रयास करेंगे और निरंतर सफलता प्राप्त करने की अधिक संभावना होगी सूर्य को एक स्वाभिमानी ग्रह माना जाता है इसलिए आपके अंदर भी स्वाभिमान जागरित होगा अगर हमें किसी द्वारा बार बार प्रतारित किया जाता है तो भी हमें अपना स्वाभिमान नहीं खोना चाहिए ऐसे में हमारा स्वाभिमान ही हमें सफलता दिला सकता है मंगल देवता हमेशा हमारे साथ हैं वे हमारे राश्षिके अधिपती हैं जब लगनेश लगन पर स्थित होता है तो जोतिश शास्त्र में इसे अच्छा माना जाता है ऐसे समय में हमें अपने उपर काम करना चाहिए और अपनी कमियों को दूर करना चाहिए इस दौरान हमारा आत्म विश्वास बढ़ेगा और हम में साहस तथा पराक्रम बढ़ेगा माना जाता है कि जिसके अंदर हिम्मत आ जाती है वह बड़ी उपलब्धियां हासिल कर सकता है शास्त्रों में कहा गया है कि भगवान की कृपा से एक लंगड़ा व्यक्ति भी पहाड की चड़ाई पूरी कर सकता है जो बोल भी नहीं पाता वह बोलने लग जाता है इसी तरह अगर हमारे जीवन में कोई समस्या चल रही है तो मंगल उसे दूर करने के लिए हमारी मदद करने आए है मंगल का छठे भाव पर प्रभाव है इसलिए स्वास्थय का विशेश ध्यान रखना चाहिए अगर पहले से कोई स्वास्थय समस्या है तो इस समय शान्ती मिल सकती है मंगल की उपस्थिती से स्वास्थय में सुधार होगा दूसरी ओर अब सूर्य और मंगल दोनों की दृष्टी आप पर अनुकूल रूप से पड़ रही है सब्तम भाव मेरा व्यापार है और दशम भाव से मेरा करियर भी निर्धारित होता है इसलिए करियर ही तै करेगा कि जीवन में क्या होगा अतह यदि आप व्यापारी हैं या नौकरी करते हैं तो समझे कि सूर्य और मंगल दोनों का प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा मतलब आपको पराकरम तो मिलेगा ही साथ ही राजा का साथ भी मिला है और इसके साथ साथ आपको अंगरक्षक मंगल का समर्थन भी मिलेगा इससे बहतर परिणाम और क्या हो सकता है यदि आप व्यापार से जुड़े हुए हैं और कोई वादा या इरादा रखते हैं तो यह बहुत अच्छी बात है आप इस समय पर अपने मन में जो कुछ भी पूरा करना चाहते हैं वो पूरा हो पाएगा यदि कोई पुरानी समस्या व्यापार से जुड़ी हुई है या फिर हमारी मेहनत के अनुरूप सफलता मिलने में देरी हो रही है तो समझ ये कि यहाँ पर आपकी शुभत्व की दृष्टी पड़ रही है यदि दामपत्य जीवन असंतुलित या असामान्य है तो यहाँ पर भी एक सामान्य और अच्छी स्थिती बनने की संभावना है यदि आप विवाह करना चाहते हैं तो नवंबर से दिसंबर तक का समय आपके लिए वैवाहिक जीवन को अच्छा बनाने वाला और विवाह के रिष्टे लाने वाला है मंगल के पास कुछ विशेश दिष्टियां होती है उन दिष्टियों के अनुसार मंगल देवता प्रतिफल देते हैं मान्यता है कि जिस भाव पर मंगल की दिष्टी होती है वह भाव किसी प्रोटेक्शन से कम नहीं होता अर्थात हमें एक सनरक्षन प्राप्त हो जाता है जब मंगल की स्थिती अच्छी होती है तब उनकी दृष्टी आपके चतुर्थ भाव पर पड़ती है चतुर्थ भाव सुख और संपदा का स्थान है मंगल भी स्वेन संपदा और भूमी के कारक माने जाते हैं इसलिए मंगल की दृष्टी से आपके चतुर्थ भाव में सुख और संपदा बढ़ सकती है इस समय आपके प्रापर्टी से जुड़े कुछ काम अटके हुए हैं यदि आप उस प्रापर्टी को बेचना चाहते हैं तो मंगल देवता आपकी इच्छा अनुकूल वर्दान देंगे यदि आप प्रापर्टी बनाना चाहते हैं तो भी मंगल चतुर्थी के दिन आपकी मदद करेंगे इस प्रकार दोनों दृष्टिकोंड से मंगल की अनुकूलता रहेगी जब मंगल की दृष्टी सुभह आपके चतुर्थ भाव पर पड़ेगी तो यह माता के स्वास्थे के लिए सुरक्षा का संकेत है इस प्रकार आपको शांती का वातावरन दिखाई देगा यह स्थान हमारे परिवार का होता है इस समय आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ अपना समय बिता सकते हैं आपके जीवन में अब मंगल की उपस्थिती से आपको बल मिलेगा जैसे किसी राजा या महा पुरुष का साथ मिलने से व्यक्ति में साहस आता है उसी प्रकार मंगल की उपस्थिती से आप में भी साहस और बल आएगा और आप अपने कारियों को अच्छी तरह से पूरा कर पाएंगे इसी प्रकार से मंगल अश्टम भाव पर स्थित है इस समय आने वाली रुकावटें और बाधाएं अधिक समय तक नहीं टिक पाएंगी आप पूरी कोशिश करके इन समस्याओं से निपट सकते हैं कई लोग सोच रहे होंगे कि परिवर्तन की यह स्थिती उनके साथ नहीं हो रही है लेकिन ध्यान रखिए जैसा हमारा मन होता है वैसा ही हमारे जीवन में संतुलन बनता है इसलिए अपने मन को सकारात्मक रखें अगर अच्छे ग्रहों का संयोग बन रहा है तो हम जोतिशी के रूप में आपके जीवन को बदल नहीं सकते आपको यह समझना होगा कि हम आपके जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं यदि बदलाव है तो परिवर्तन भी है परिवर्तन केवल भगवान ही नहीं कर सकते ग्रहों की स्थिती भी इसमें योगदान दे सकती है हालांकि हमें खुद भी परिश्रम करना पड़ता है हम भी एक जोतिशी हैं फिर भी हमें अपने जीवन को बनाने के लिए दिन रात परिश्रम करना पड़ता है मेरा मानना है कि जब हमारा परिश्रम हमारी उन्नती की ओर अग्रसर होता है तो परमात्मा भी हमारी बुराईयों में भी सफलता देने के लिए विवश हो जाता है शायद यही सफलता का संकेत है कि आपके लगन में सूर्य और मंगल आ रही हैं अपने परमात्मा को कभी न भूलें और उनका आश्रय लेते हुए आगे बढ़ें ध्यान रखिएगा आपके भाई पंचम भाव के स्वामी देव गुरु ब्रहस्पती हैं जो स्वयंग ज्यान की वृद्धिमानते हैं इसलिए इस समय आपका ज्यान भी सदैव की तरह जागरित अवस्था में रहेगा बस इस वर्ष आपको उस नाते को नहीं तोड़ना है जिस पर आपका मन टिका हुआ है जिसे ईश्वर ने अब तक आपको संभाले रखा है क्या वह आगे भी आपको नहीं संभालेगा हमारे अंदर यह भावना होनी चाहिए कि जब तक हम अपने हाथों से कोई कार्य करते रहेंगे ईश्वर हमारी रक्षा करते रहेंगे हम जो सोचते हैं वो हमेशा सच नहीं होता जब तक हमें अपने भाग्य की समझ नहीं आती और ईश्वर की क्रिपा नहीं मिलती भी जीवन मंक अच्छे और शुभ संयोग बनते हैं। ध्यान रखिए कि हमेशा अपने प्रियजनों का सम्मान कीजिए। आशा है आप सभी ने मेरी बात समझ ली है। यदि मेरा समझाना आपको अच्छा लगा हो तो जैसे हमेशा की तरह इस बार भी अपना प्यार हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। फिर से सभी को शुभकाम नाएं। आप सभी का दिन मंगल मैं हो। जैश्री राम।